नमस्कार दोस्तों, मैं विनीत पोद्दार आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Modest Maths में। फ्रेंड्स, आज ये क्लास फ्रॉम होम का अड़तालीसवां क्लास है और पाइप तथा टंकी का पार्ट सिक्स है। फ्रेंड्स, इसमें आज हम लोग देखेंगे पाइप तथा टंकी के मिले हुए क्वेश्चन जो अब अलग अलग टॉपिक के हैं, सभी मिक्स क्वेश्चन को इसमें देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग आज के इस वीडियो को। तीन नल ए बी सी किसी टंकी को पाँच घंटे में भरते हैं। देखिए बोल रहा है तीन नल है ए बी सी जो किसी टंकी को भरने में टोटल कितना टाइम लेता है, पाँच घंटा लेता है। आगे बोलता है यदि सी की गति बी से दुगनी है तथा बी की गति ए से दुगनी है तो ए खाली टंकी कितने देर में भरेगा। देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, कैपेसिटी वाला क्वेश्चन है ये। तो इसका फॉर्मेट देखिए ऐसा सिंपल सा बना लेना है आपको, ए बी और सी। बोलता क्या है पहले कि सी की गति बी से दुगना है, सी जो है वो बी से दुगना है। अब बी कितना अभी तो पता नहीं है, लेकिन बी के बारे में बताता है कि बी जो है वो ए से दोगुना है। तो ए को हम लोग एक्स रखते हैं इस टाइप से, तो बी दोगुना होगा ए से और सी जो दोगुना हो जाएगा किससे, देखिए बी दोगुना हुआ ए से और सी दोगुना हो जाएगा किससे, बी से। तो ये कितना हो जाएगा चार एक्स, ये हो जाएगा चार एक्स। तो ये वाला जो है कैपेसिटी है और कैपेसिटी का जस्ट उल्टा क्या होता है, टाइम होता है। कैपेसिटी का जस्ट उल्टा टाइम होता है। तो कैसे कर देंगे, ये चार एक्स हो जाएगा, बीच वाला तो चेंज नहीं होगा, और ये वाला एक्स हो जाएगा ऐसा। ठीक है, यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, ये क्लियर है। अब बोलता क्या है इसमें कि तीनों मिलकर के पाँच घंटा में भरता था, तो तीनों मिल करके मतलब कैसा, देखिए मिल करके कोई काम करता है तो इसी टाइप से नहीं करता है। चार एक्स ए का है, दो एक्स जो है ये बी का है और एक्स जो है ये सी का है। ए बी और सी। एलसीएम कितना हो जाएगा चार एक्स, ये एक बार में, ये दो बार में और ये चार बार में। ठीक है, अब टोटल अगर काम करवाना था तो कैसे करवाते थे, ये टोटल जितना है यहाँ पे और उसको डिवाइड करते थे ये जोड़ करके, तो चार दो छः और एक सात। ठीक है, अब देखिए ये जो है हम लोगों के पास पाँच जो है टोटल दिया हुआ तो यहाँ पे आ जाएगा, ये हो जाएगा चार एक्स बराबर पैंतीस। अब निकालना किसका हम लोगों को, ए का। तो देखिए ए कितना टाइम लेगा पूछ रहा है, कितना देर, तो टाइम कौन सा है, टाइम तो यही है। और ए का देखिए टाइम कितना है, ए का टाइम जो है वो चार एक्स ही तो है, तो चार एक्स का ही वैल्यू जो निकलेगा वो हम लोगों का आंसर हो जाएगा, मतलब कि पैंतीस मिनट में वो भरेगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये क्वेश्चन आप लोग को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। देखिए चार एक्स ही इसका आंसर हो जाएगा।
चलिए ये क्वेश्चन आप लोगों का प्रैक्टिस के लिए है, इसका प्रैक्टिस करें और सही आंसर कमेंट बॉक्स में जल्दी से कमेंट कर दें। एक टंकी में तीन नल है, पहले दो नल इसे तीन घंटे तथा तीन घंटे पैंतालीस मिनट में भरते हैं और तीसरा नल इसे एक घंटे में खाली करता है। यदि तीनों नलों को एक बजे, दो बजे तथा तीन बजे खोला जाए तो टंकी कब खाली होगा? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, और इसको देखिए बहुत ही आसान तरीका से मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग इस क्वेश्चन को बनाना। देखिए एक टंकी में तीन नल है, ठीक है ना, ए है, बी है और सी है। दो भरता है और एक खाली करता है, तो सबको हम लोग मिनट में चेंज कर लेते हैं, ठीक है। तो देखिए तीन घंटा मतलब कितना मिनट, तीन घंटा मतलब कि एक सौ अस्सी मिनट, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए यहाँ पे। तीन घंटा मतलब कि एक सौ अस्सी मिनट है दोस्तों। और फिर देखिए तीन घंटा पैंतालीस मिनट को चेंज करेंगे तो हो जाएगा एक सौ अस्सी और पैंतालीस, दो सौ पच्चीस मिनट हो जाएगा ये। और एक घंटा मतलब कि कितना मिनट, साठ मिनट। अब देखिए इन सब का एलसीएम अगर निकाला जाए ना, तो एलसीएम देखिए मैंने तो निकाल लिया है फ्रेंड्स, आप लोग अगर चाहें तो निकाल सकते हैं क्योंकि टाइम ज़्यादा लग जाएगा। तो नौ सौ एलसीएम आएगा, ठीक है। इससे कटेगा देखिए पाँच बार में, इससे कटेगा चार बार में, और इससे कटेगा पंद्रह, पंद्रह छक नब्बे, पंद्रह बार में, ठीक है। अब अगर इस तीनों को, ये देखिए खाली करने वाला है, सी जो है खाली करने वाला है, ये तीनों को अगर चलाएं एक साथ तो एक साथ में क्या होगा ना, छः लीटर, देखिए क्योंकि माइनस वाला ही ज़्यादा है, माइनस पंद्रह और ये नौ, तो एक बार में छः लीटर प्रति मिनट या घंटा जो भी हो वो पानी निकलेगा, ठीक है, प्रति मिनट खाली होगा, ठीक है। ये हो गया इसका क्षमता। अब इसके बाद क्या बोलता है, इसके बाद बोलता है खाल टंकियों का फुल जाता है एक बजे, दो बजे और तीन बजे। तो पहला नल खुलता है, ध्यान दीजिएगा, एक बजे, दूसरा नल दो बजे और तीसरा नल तीन बजे। तो एक बजे जब खुलेगा तो एक से लेकर के आएगा दो तक, तो एक से लेकर दो तक कौन सा चलेगा, ए, कितना भरेगा, पाँच, ठीक है। फिर दो से लेकर के तीन तक कौन आएगा, पाँच भी रहेगा और चार भी रहेगा। देखिए ये चार तो चलेगा ही अब, और पाँच भी चलेगा, ठीक है ना फ्रेंड्स। और तीन जैसे बजेगा तो तीन बजेगा तब तीसरा नल हो जाएगा खाली करने वाला स्टार्ट। तो खाली करने वाला का क्षमता कितना था, जब तीनों नल चलता रहेगा तो, क्योंकि ऐसा तो इसमें नहीं बोला है कि किसी को बंद कर रहे हैं, तीनों नल चल रहा है, तो तीनों नल चल रहा है, तो अब जो तीनों नल चल रहा है ना वो तीसरा नल अब यहाँ से खाली करना स्टार्ट करेगा, ठीक तीन बजे से। तो खाली किसको करेगा, जो भरा हुआ उसी को ना खाली करेगा। तो ध्यान दीजिए खाली करना है किस कितना उसको, तो पाँच चार नौ और पाँच चौदह, चौदह लीटर मान लीजिए उसको खाली करना है, और उसका क्षमता है छः का।
तो इस हिसाब से देखिए कटता है दो से तीन बार में, दो से सात बार में, ठीक है। इसको मिक्स फ्रैक्शन में बदल देते हैं तो तीन दूना छः और एक सात, इसको यहाँ पे इंटू कर लेते हैं साठ, तो इधर आता है दो घंटा और बीस मिनट। तो कब खाली होगा? तीन बजे के बाद ही होगा जब भी होगा, तो उसमें तीन बजे में दो घंटा बीस मिनट जोड़ देंगे ना अगर हम लोग, तो तीन और दो पाँच और बीस, मतलब कि ठीक पाँच बजकर बीस मिनट में टंकी खाली हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको क्वेश्चन अच्छी तरह समझ में आया होगा। अगर कहीं कन्फ्यूजन है तो आप इसे फिर से रिवर्स करके देखें, और कहीं दिक्कत होता है फिर भी तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। तो ये इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। देखिए इसी टाइप का क्वेश्चन एक आपके प्रैक्टिस के लिए मैंने लेकर आया है, इसका प्रैक्टिस जरूर करें और सही आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। इसमें देखिए सब मिक्स क्वेश्चन है फ्रेंड्स। नल बी की गति नल ए से दोगुनी है, यदि दोनों नल एक साथ किसी टंकी को चौदह घंटे में भरते हैं तो नल ए अकेला इसे कितने देर में भरेगा? दो नल है, देखिए ए है और बी है। बोलता है नल बी की गति ए से दोगुनी है, नल बी जो ए से दोगुना है, तो ए अगर एक्स है तो बी कितना है? दो एक्स। ये क्या है इसका? कैपेसिटी। कैपेसिटी का उल्टा क्या होता है? टाइम। तो अगर जिसको ये भरने में दो एक्स लेगा उसको भरने में एक्स लेगा। दोनों मिल करके बोलता है किसी टंकी को भरता है चौदह घंटा में। तो चलिए दोनों मिल करके मतलब कि टू एक्स और एक्स, एलसीएम हो जाएगा देखिए टू एक्स, यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर एक बार में और यहाँ पर दो बार में, ठीक है। तो अब कैसे काम करेगा ये, टू एक्स बटा ये दो और एक हो जाएगा देखिए तीन, बराबर में देंगे चौदह, ये दो से कट जाएगा सात बार में, एक्स बराबर आएगा इक्कीस। किसका निकालना है? ए का अकेला। ए का टाइम देखिए, टाइम देखना है, ध्यान दीजिएगा, टाइम, टाइम ये वाला है नीचे वाला, ऊपर वाला तो कैपेसिटी है, टाइम नीचे वाला है, तो ए का टाइम कितना होगा, दो से इंटू करना होगा, तो दो गुना इक्कीस मतलब बयालीस मिनट। तो बयालीस मिनट किस ऑप्शन में है? देखिए ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आप लोग को अच्छी तरह समझ में आ गया होगा फ्रेंड्स। फ्रेंड्स क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं, समझ में आ रहे हैं तो इस वीडियो को जल्दी से एक लाइक कर दें और अधिक से अधिक दोस्तों में शेयर करें। और हाँ, अगर आप इस चैनल में नए स्टूडेंट हैं तो इस चैनल को अभी तुरंत सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें इसी प्रकार के नए नए वीडियो प्रतिदिन प्राप्त करने के लिए। चलिए ये क्वेश्चन अब आपके प्रैक्टिस के लिए है फ्रेंड्स, जल्दी से इसका प्रैक्टिस करें और सही आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें।
देखिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है ये, किसी टंकी का दो बटा तीन भाग भरने में यदि किसी नल को चालीस मिनट लगते हो तो शेष भाग वह कितने देर में भरेगा। इस क्वेश्चन में देखिए कंफ्यूजन हो जाता है बहुत बार कि यहाँ पे शेष भाग भी देता है और पूरा भी देता है, तो आपको ध्यान देना है ये चीज़ को। है तो बहुत आसान क्वेश्चन। देखिए दो बटा तीन, नीचे वाला जो है टोटल होता है, याद रखना है हमेशा, नीचे का जो भाग होता है वो टोटल होता है, मतलब तीन में से दो भाग भरा है, ये दो भाग भरा हुआ है, ठीक है, ये दो दो भाग जो है ये भरा हुआ है। इसी दो भाग को भरने में कितना टाइम लेता है वो, चालीस। इसका मतलब है कि एक भरने में कितना लेता होगा, बीस। तो पूछ क्या रहा है, शेष। देखिए तीन में से दो भर चुका है तो शेष तो एक ही बचा होगा ना, और उस एक को भरने में कितना टाइम लेता है, लेगा बीस मिनट। अगर चार भरना होता तो कितना लेता है, इसको चार से इंटू करते हैं, पाँच भरना रहता तो पाँच से इंटू करते हैं, इस प्रकार से। तो अभी तो खैर पूछा है एक भाग, क्योंकि तीन में से दो भर चुका है तो एक बचा हुआ है, तो एक भरने में कितना लेता है, बीस मिनट। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। चलिए ये क्वेश्चन आपके प्रैक्टिस के लिए है, वीडियो पॉज करके सॉल्व करें और सही आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें। सोलह बाल्टी पानी से एक टंकी पूरी तरह भर जाती है। देखिए सोलह बाल्टी पानी अगर डालते हैं ना हम लोग किसी टंकी में, तो वह टंकी जो है पूरा भर जाता है, ठीक है। यदि प्रत्येक बाल्टी की धारिता मतलब कि क्षमता तेरह पॉइंट पाँच लीटर का है, तो क्या करेंगे, अगर हम लोग को उस टंकी का कैपेसिटी निकालना है तो सोलह इंटू क्या कर देंगे, तेरह पॉइंट पाँच, ये टंकी का धारिता निकल गया। अब बोलता है कि चौबीस लीटर क्षमता वाले कितने बाल्टियों से यह टंकी पूरी भरेगी। अब बोलता है कि सोलह की जगह अगर हम चौबीस बाल्टी वाला यूज करें तो देखिए टंकी तो वही रहेगा, बस धारिता बढ़ा देना है, सोलह की जगह चौबीस कर देना है। अब बाल्टी का संख्या मान लेते हैं एक्स, ठीक है, बस काट देना है, आठ से कट जाएगा तीन बार में, आठ से कट जाएगा दो बार में, तीन से कट जाएगा पाँच तीन आठ एक नौ कट जाएगा, चार पॉइंट तीन पच्चीस पंद्रह, साढ़े चार दूना हो जाएगा देखिए नौ, एक्स बराबर नौ, नौ बाल्टी लगेगा, option number D, sorry B. चलिए अब ये क्वेश्चन आपके प्रैक्टिस के लिए फ्रेंड्स। वीडियो पसंद आया फ्रेंड्स तो लाइक शेयर कमेंट करें। इस वीडियो को देखने के लिए आप।